हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, इस वीडियो के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं, जो है what is the right sequence to study physics. बच्चों देखिए, physics के कॉन्सेप्ट हमें तब आसान लगते हैं जब एक चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स पढ़ने के बाद हम उन्हें दूसरे चैप्टर में अप्लाई करते हैं, तब हमें physics जो है वो आसान लगती है और आसानी से हम न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व कर पाते हैं। तो बच्चों, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के वो कौन से चैप्टर्स हैं, किस हिसाब से हमें सीक्वेंस में पढ़ना चाहिए, वही बातें बच्चों हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। बच्चों, जैसे आप सभी को पता है कि neet के अंदर physics के 28 चैप्टर्स हैं, तो उन 28 चैप्टर्स को किस सीक्वेंस में हमें पढ़ना है, कौन सा चैप्टर किस चैप्टर का बेस बनाता है, वो सारी बातें बच्चों इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। और बच्चों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको टाइमली मिलती रहे। तो बच्चों, बिना देरी किए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट बात हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। बच्चों, ये आपके सामने इलेवेंथ और ट्वेल्थ के चैप्टर्स हैं। अब मैं आपको ये बताने वाला हूं किस चैप्टर को हमें पहले तैयार कर लेना चाहिए ताकि आगे वाले चैप्टर जब हम पढ़ें तो उन चैप्टर्स में हमें प्रॉब्लम नहीं आए। ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो अभी ट्वेल्थ क्लास के अंदर हैं या ट्वेल्थ पास कर चुके हैं और neet 2021 में आ, neet में अपीयर होने वाले हैं। तो बात करते हैं बच्चों। देखो बच्चों, मैं आपको बताता हूं किस तरह से चैप्टर्स रिलेट होते हैं। बच्चों, जैसे ये चैप्टर है हमारा वर्क एनर्जी एंड पावर। ये वर्क एनर्जी पावर चैप्टर में बच्चों हम किसके बारे में पढ़ते हैं? वर्क के बारे में पढ़ते हैं, पोटेंशियल एनर्जी के बारे में पढ़ते हैं, कंजर्वेटिव फोर्सेस के बारे में पढ़ते हैं। और वो सारी चीजें बच्चों किन चैप्टर्स में अप्लाई होती है? इन दो चैप्टर्स में अप्लाई होती है बच्चों, electric charges and field, electrostatic potential. इन सारों चैप्टर्स में, इन सारे चैप्टर्स में बच्चों वो चीजें क्या होती है, अप्लाई होती है। इस चैप्टर से हम क्या कैलकुलेट, आ, क्या सीख लेते हैं बच्चों? वर्क कैलकुलेट करना सीख लेते हैं, किस तरह से वर्क कैलकुलेट किया जाता है, पोटेंशियल एनर्जी के कॉन्सेप्ट्स हम सीख लेते हैं और वो कॉन्सेप्ट बच्चों हम इन चैप्टर्स में अप्लाई करते हैं। हम हम इनमें बात करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल के बारे में, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी के बारे में, work done by electrostatic forces के बारे में। तो आप एक बात सोचो, अगर आपका ये वाला चैप्टर बच्चों क्लियर नहीं है, ये बेस आपका क्लियर नहीं है, तो इन चैप्टर्स में तो बच्चों आपको दिक्कत आनी है। तो आपको सबसे पहले महारत किस चैप्टर में हासिल करनी होगी? वर्क एनर्जी एंड पावर। ये चैप्टर बच्चों आपको अच्छे से आएगा तो इन चैप्टर्स में बच्चों आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। वैसे बच्चों ग्रेविटेशन, जैसे बच्चों आप पढ़ते हो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, वैसे ग्रेविटेशन में आप क्या पढ़ते हो, ग्रेविटेशन पोटेंशियल। जैसे आप इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड पढ़ते हो वैसे ग्रेविटेशनल फील्ड पढ़ते हो। तो बहुत सी चीजें इन चैप्टर्स की, मतलब electric charge and field chapter की ग्रेविटेशन से क्या होती है, रिलेट होती है। ग्रेविटेशन से क्या होती है, रिलेट होती है। और इन सभी चैप्टर्स का बेस है बच्चों work energy and power. Work energy power से आप अपने बेसिक सुधारिए और फिर इन चैप्टर्स में लग जाइए। आपको इन चैप्टर्स में विश्वास मानिए कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आपके वर्क एनर्जी पावर चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो। ठीक है, ऑल क्लियर। तो ये चारों चैप्टर्स बच्चों आपस में एक दूसरे से रिलेटेड हैं। ठीक है, चलो और कुछ चैप्टर्स की बात करते हैं बच्चों। बच्चों हम बात करते हैं ऑसिलेशन और वेव्स के बारे में। ऑसिलेशन और वेव्स के बारे में देखिएगा ध्यान से। अब बच्चों ऑसिलेशन वेव्स, ऑसिलेशंस में जैसे आपको पता है हम एसएचएम के बारे में बात करते हैं। एसएचएम की इक्वेशन y बराबर a sin ओमेगा t। अब बच्चों जैसी एसएचएम की इक्वेशन होती है उन्हीं इक्वेशंस का यूज होता है बच्चों ऑल्टरनेटिंग करंट में। याद कीजिए ऑल्टरनेटिंग करंट में हम करंट की इक्वेशन कैसे लिखते हैं, I बराबर I naught sine of omega t, V बरा, E बराबर E naught sine of omega t plus pi by two, है ना। वो चीजें बच्चों हम कहां से सीखते हैं, एसएचएम से सीखते हैं। ठीक है ना। तो अगर आपके एसएचएम के कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे, अगर आपको एम्पलीट्यूड निकालना आता होगा, फ्रीक्वेंसी निकालनी आती होगी, टाइम पीरियड निकालना आता होगा, तो बच्चों ये ऑल्टरनेटिंग करंट जो चैप्टर है इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, तो this is the base. Oscillation chapter जो है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है पढ़ना। वेव्स जो चैप्टर है बच्चों, वेव्स में हम किसकी बात करते हैं, साउंड वेव्स की बात करते हैं। वेव्स की इक्वेशन भी बच्चों आपको पता है, A sine omega t minus K x या A sine omega t plus K x, ये वेव की इक्वेशन होती है। अब बच्चों वेव से कौन सा चैप्टर रिलेटेड है, देखिए इलेवेंथ का ये जो चैप्टर है बच्चों साउंड वेव्स, यहां हम साउंड वेव्स के बारे में पढ़ते हैं। और ट्वेल्थ का ये चैप्टर बच्चों वेव ऑप्टिक्स, इसमें हम लाइट वेव्स के बारे में पढ़ते हैं। तो सोचिए अगर आपको ये साउंड वेव्स के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन होगी, आपको वेव्स की इक्वेशन पता होगी, वेव की स्पीड आप कैलकुलेट करना चाहते, निकालना आपको आता होगा किसी मीडियम के अंदर, तो इस वेव ऑप्टिक्स चैप्टर में बच्चों आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बच्चों वेव ऑप्टिक्स चैप्टर पढ़ने से पहले हमें अपने वेव्स के कॉन्सेप्ट एकदम क्रिस्टल क्लियर कर लेने हैं। ये चैप्टर्स बच्चों आपस में एक दूसरे से रिलेटेड है। फिर बच्चों अगर हम बात करें, देखिए ये जो चैप्टर्स हैं बच्चों मॉडर्न physics के जो चैप्टर्स हैं ये तीन, ये बच्चों हमारे मॉडर्न physics के चैप्टर्स हैं। और मॉडर्न physics के लिए बच्चों हमारे जो बेसिक होने चाहिए कि एटम किस तरह से बनता है, कौन से एटॉमिक मॉडल्स हैं, किस तरह से डिफाइन किए गए हैं एटॉमिक मॉडल्स और क्या-क्या चीजें बताई गई है, वो सारी बच्चों आपको इस चैप्टर में मिलेगी एटम्स में। ठीक है, बिल्कुल मास नंबर क्या होता है, एटॉमिक नंबर क्या होता है, बिल्कुल बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट्स। तो बच्चों इन तीनों चैप्टर्स को हमें साथ में तैयार कर लेना है।
ठीक है, अगर आप इस तरह से कर पाएंगे, इस तरह एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी के साथ बच्चों अगर आप काम करेंगे तो विश्वास मानो आपको physics में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है ना। तो इन सभी चैप्टर्स के लिए electrostatic charge and field, electrostatic potential के लिए हमारा बेस क्या है बच्चों? वर्क एनर्जी एंड पावर है। वर्क एनर्जी पावर आपने अगर अच्छे से तैयार कर लिया तो gravitation, electrostatic potential, electrostatic charges and field, इनमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बच्चों ये physics के कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जो आपस में एक दूसरे से रिलेटेड है। ठीक है, अगर इन चैप्टर्स को आप अच्छे से तैयार करेंगे तो आगे वाले चैप्टर्स में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बच्चों इस वीडियो के अंदर हम इतनी बात करते हैं, आगे और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। अभी तक भी यार आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको टाइमली मिलते रहेंगे। चलिए।